नमस्कार दोस्तों, Kitchen of Bhartiya Jayeka Kavita की रसोई में आपका स्वागत है। उड़द दाल से बनाई गई पूड़ियाँ जो कि बिना अचार, बिना चटनी, बिना सब्ज़ी के भी खाई जा सकती हैं। इसको सफ़र में ले जाया जा सकता है। तो आइए हम इस पूड़ियों की रेसिपी को बनाना शुरू करते इसके लिए मैंने एक कटोरी उड़द दाल भिगो कर ले ली है, जो मैंने चार से पाँच घंटे भिगोई थी। एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, चार से पाँच लहसुन की कली ली हुई है, तीन मैंने हरी मिर्ची धो के कट करके ले ली हैं, एक चम्मच जीरा लिया है, एक से दो पिंच मैंने हींग ली है। अब इन सभी को हम अच्छे से बारीक महीन पीस लेंगे और ये मैंने पीस लिया है। अब इसमें आधा चम्मच अजवाइन हाथ से क्रश करके डालेंगे, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। ये मैंने सूखा जो धनिया होता है उसको मोटा दरदरा पीस लिया है, एक चम्मच वो लिया है। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर लिया है, आधा चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक लिया है, एक चम्मच लिया है मैंने। अब इसमें मैंने कुछ हरा धनिया ऐड करा है। अब इसमें हम ये गेहूँ का जो आटा होता है वो लेंगे। इस गेहूँ को आटे को इसमें डालते जाएँगे और पानी का उपयोग बिल्कुल नहीं करेंगे। जितना इसमें आटा लगेगा उतना इसमें हम डालते जाएँगे और इसका एक टाइट डो पूड़ियों जैसा बना लेंगे। ये मेरा टाइट डो बन गया है। अब इसमें मैंने एक चम्मच ऑयल लिया है और इसको अच्छे से ग्रीस करके सेट होने के लिए अब इसे रख देंगे। करीब पंद्रह से बीस मिनट इसको सेट होने देंगे। यह मैंने जब तक सेट होगा मैंने ऑयल गर्म करने रख दिया था। अब इसको मैं डो को निकालती हूँ और इसको अच्छे से मैश करके कुछ इसमें से डो तोड़ लेती हूँ। अब इसकी मैं पूड़ियों जैसी लोई बनाकर तैयार कर ली है। अब इसमें से एक लोई लेकर इसको ऑयल से ग्रीस कर लूँगी और ग्रीस करके इसको बेलना शुरू करेंगे। इसमें परथन की ज़रूरत नहीं होती है। अगर यह चिपके तो इसमें और ऑयल लगाकर आप इसको ग्रीस कर सकते हैं। इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस इतना ही रखना है मोटा। अब इसको मेरा ऑयल गर्म हो चुका था, जब तक मैंने गर्म करने रख दिया था, अब इसमें डाल देती हूँ। और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही मद्दी मद्दी आंच में सेकेंगे। ये मेरी डीप फ्राई हो रही हैं और इसको बार बार हम अलट पलट करते हुए गोल्डन कलर लाएंगे। इस प्रकार मेरा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब इसको हम साइड से करछली में लगा कर रख लेंगे, जिससे इसका ऑयल पूरा निकल जाएगा। इसी प्रकार हम सारी पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। इस प्रकार हमने सारी पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप इसको ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब करें और नई वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें और कमेंट्स करके कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं कि मेरी यह रेसिपी आपको कैसी लगी। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।